Moradabad के थाना नागफनी इलाके के बांग्ला गांव अकबर कंपाउंड के बाहर बनी सराफा की दुकान से आभूषण चोरी करने की वारदात सामने आई है, जहां खाकी पहने शख्स ने खुद को पुलिसकर्मी बताकर चोरी की घटना को अंजाम दे दिया। वहीं चोरी की पूरी घटना दुकान में लगे C C T V कैमरे में कैद हो गई, जिसके बाद पीड़ित दुकानदार ने मामले की सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल के बाद कई होटलों में दबिश दी, लेकिन चोरी करने वाले शख्स का कुछ पता नहीं लग सका। बताया जा रहा है कि सराफा की दुकान पर युवक खाकी पहनकर गया था और दुकान के अंदर सोने के आभूषण देखने लगा, लेकिन बाद में बहाना बनाकर किसी भी आभूषण को पसंद न आने की बात कहकर दुकान से बाहर चला गया। जिसके बाद सराफा व्यापारी ने शख्स को दिखाए गए सोने के आभूषणों को वापस रखने के लिए गिनती की तो उसमें एक पैकेट कम निकला, जिसके बाद दुकानदार ने मामले की सूचना पुलिस को दी।
कल ऐसा है कि एक कस्टमर आया, पुलिस की वर्दी पहने हुए था, कैप लगाए हुआ था, एक जैकेट पहने हुए था। आया, कहने लगा कुछ सामान दिखा दो, ओम वगैरह देखा और कहने लगा कुंडल दिखा दो। कुंडल दिखाया, देखते देखते इससे लड़के से कहने लगा पानी पिला दो। लड़का पानी पिलाने चला गया। इसके बाद फिर आया तो कह सिगरेट ला दो, ये सिगरेट लेने चला गया। फिर कहने लगे तो सिगरेट छोटी वाली है, बड़ी ला दो, फिर बड़ी लेने चला गया। फिर लौट के जब आया तो फिर कहने लगा कि जब पानी पिला दो, फिर पानी लेने चला गया। इतनी देर में हपड़ तपड़ में ध्यान इधर उधर से बट गया, वो पुड़िया वो गायब कर गया।
वहीं एस पी सिटी अखिलेश भदौरिया ने जानकारी देते हुए बताया कि पीड़ित की तहरीर पर मामला दर्ज कर लिया गया है, जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज दिया जाएगा।
एक थाना नागफनी क्षेत्र में ये बगला गांव चौकी है, उसके पास में एक ज्वेलर्स, श्रेया ज्वेलर्स है। उनके यहाँ एक व्यक्ति कुछ ज्वेलरी खरीदने के लिए आया था और काफ़ी देर तक वो देखता रहा, उसने पानी पीने के लिए मांगा, उसके बाद वो चला गया। जब वो चला गया तो ज्वेलर्स ने देखा कि उसका कुछ ज्वेलरी गायब थी। सी सी टी वी फुटेज से उस व्यक्ति का हमको फुटेज मिला है और उसके आसपास के थानों से हम लोग तलाशी करवा रहे हैं। आ, केस इसमें रजिस्टर कर लिया गया है और जल्दी इसका अनावरण किया जाएगा।
मुरादाबाद से janhit times के लिए जाबिर हुसैन की रिपोर्ट।